हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे और घर पे रह करके अपनी अच्छी स्टडी कर रहे होंगे, पढ़ाई कर रहे होंगे। और जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि बिहार का ये जो नया चैनल क्रिएट किया गया है ये आप लोगों के लिए ही किया गया है। यहाँ पर फर्स्ट सेमेस्टर की मैं सारी की सारी CLASSES आप लोगों को अपलोड करूंगा, पढ़ाऊंगा। और अभी तक हमारे करीबन करीबन छह लेक्चर कंप्लीट हो चुके हैं। आज का लेक्चर सात है, बहुत इंपॉर्टेंट है आज का लेक्चर। तो पहले आप सभी बच्चों का, साथियों का आपके अपने YouTube channel SR Bihar BSc classes में बहुत बहुत स्वागत है। चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। तो आज की क्लास जो हमारी बेटा है वो है phylum Platyhelminthes के ऊपर। सभी लोगों ने इसका नाम सुना होगा, है ना? आपने देखा होगा कि phylum Platyhelminthes के ऊपर वैसे तो बहुत सारी वीडियोस पड़ी हुई हैं ऑलरेडी, लेकिन बीएससी लेवल पर हमको पढ़ना है और हमको एग्जाम में क्या कंटेंट लिखना है वो आपका भाई sumit rana यहां पर प्रोवाइड करेगा, ठीक है। तो डरने की है क्या बात, जब sumit rana bsc classes है आपके साथ तो बिल्कुल मत घबराइए, बस आप लोग कंसंट्रेट करके अपना पढ़ाई करते रहिए, नोट्स बनाते चलिए जितनी भी CLASSES यहां पर मैं आप लोगों को प्रोवाइड कर रहा हूं। उसके साथ साथ भाई शेयर जरूर कीजिए, CLASSES को जितना ज्यादा शेयर करेंगे और जितना ज्यादा लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, उतना मोटिवेशन मिलेगा। चलिए जी शुरू करते हैं आज की क्लास। और phylum Platyhelminthes में जितने भी ऑर्गेनिज्म रखे जाते हैं बेटा, जितने भी ऑर्गेनिज्म रखे जाते हैं वो सभी के सभी कैसे होते हैं बेटा? फ्लैट होते हैं। और ये फ्लैट वॉर्म के नाम से जा, जाने जाते हैं, चपटे कृमि के नाम से जाने जाते हैं। चलो स्टार्ट करते हैं भाई। अगर क्वेश्चन आप लोगों का पूछा जाता है कि संघ Platyhelminthes के सामान्य लक्षणों के बारे में एक्सप्लेन कीजिए, तो आप बिल्कुल ऐसे ही हेडिंग डालिएगा phylum Platyhelminthes, ठीक है, और ऑब्लिक करके डाल दीजिएगा फ्लैट वॉर्म और लिख दीजिएगा चपटे कृमि। जब आप इतना लिख दोगे तो एग्जामिनर देखेगा, कहेगा वाह कितना अच्छा लिखा है बच्चे ने, मतलब हेडिंग में ही उसको मजा आ जाएगा। तो अंदर कितना अच्छा लिखा होगा। चलो देखते हैं अंदर कैसे आपको लिखना है, क्या लिखना है, क्योंकि हम लोग बीएससी की CLASSES कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको लिखने पड़ेंगे। और एक तरफ हिंदी इंग्लिश मिक्स है, दूसरी तरफ आपका पूरा इंग्लिश कन्वर्सेशन है, तो इसमें आपको पूरा का पूरा इंग्लिश में नोट्स आप लिख सकते हैं, प्रिपेयर कर सकते हैं, बना सकते हैं और एग्जाम में लिख भी सकते हैं, है ना। तो इसी का ही कन्वर्जन है, ये ट्रांसलेशन है ये, ठीक है। अच्छा एक बात तो आप सभी को बता दूं कि इसकी जो पीडीएफ फाइल है वो आपके टेलीग्राम ग्रुप पे मिलेगी। तो टेलीग्राम के लिए आपको क्या करना है, टेलीग्राम को लोड करना है गूगल प्ले स्टोर से, ऑलरेडी लोड है, बहुत अच्छी बात है। बस आपको क्या करना है, वहां पे सर्च करना है SR Bihar BSc classes, channel आ जाएगा, ज्वाइन कर जाइएगा। क्लास के साथ में यही पीडीएफ फाइल आपको फ्री में प्रोवाइड हो जाएगी, ठीक है भाई। चलो पहला पॉइंट देखिए, यहां पर लिखा हुआ है जो आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है, phylum Platyhelminthes में सभी चपटे कृमियों को रखा गया है, बस, ठीक है। ऑल एनिमल्स यहां पर कैसे हैं बेटा, फ्लैट वॉर्म के फॉर्म में रखे गए हैं। Phylum Platyhelminthes को कार्ल, एक साइंटिस्ट है जिनका नाम है कार्ल गेगनबॉर, ठीक है, कार्ल गेगनबॉर ने दिया था। तो Phylum Platyhelminthes को प्रपोज कौन किया? Phylum Platyhelminthes को प्रपोज किया है कौन? कार्ल गेगेनबर ने, ठीक है, ये बात याद रखिएगा। अब बहुत बहुत इंपॉर्टेंट हमारा पॉइंट स्टार्ट होगा, हमारी हेडिंग स्टार्ट होगी जिसका नाम है सामान्य लक्षण। तो पहले नंबर तो आपको बड़ी बड़ी हेडिंग डालना है Phylum Platyhelminthes. अगर क्वेश्चन आता है Phylum Platyhelminthes के सामान्य लक्षणों के बारे में लिखिए, तो आपको सबसे पहले बड़ी सी हेडिंग डालनी है Phylum Platyhelminthes. फिर उसके बाद में अगर आपको याद रहे तो फ्लैट वॉर्म लिख दीजिएगा, उसके नीचे लिख दीजिएगा चपटे कृमि, और फिर आपको लिखना है यहां पर सामान्य लक्षण। फिर आपको हेडिंग डालनी है सामान्य लक्षण। और ये जो सामान्य लक्षण है ये सामान्य नहीं है, इनको आपको याद करना पड़ेगा, ठीक है। और बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्म में यहाँ पर बहुत ही इजी लैंग्वेज में यहाँ पर लिखा गया है, तो आप इजीली याद कर सकते हो। क्लास के दौरान ही आपको सारा का सारा याद हो जाएगा, नोट्स बनाते चलिए। पहला पॉइंट देखिए लिखा हुआ है बच्चों सामान्य लक्षण में कि इस फाइलम में पाए जाने वाले सदस्य कुछ एक्वाटिक, बेटा समझिएगा कुछ एक्वाटिक मतलब कुछ जलीय, बोले तो मैराइन और फ्रेश वाटर दोनों जगह आपको देखने को मिल सकते हैं। एवं अधिकतर जो होते हैं ये सारे के सारे कैसे होते हैं, पैरासाइट होते हैं, परजीवी होते हैं के रूप में पाए जाते हैं, ठीक है। तो पहला पॉइंट सबसे इंपॉर्टेंट याद रहेगा, Phylum Platyhelminthes के अंदर जितने भी सदस्य रखे गए हैं इनमें से कुछ ऐसे सदस्य हैं जो पानी में भी पाए जा सकते हैं। पानी बोले तो समुद्र के जल में मिल सकता है या फ्रेश वाटर में मिल सकता है, नदी नाले पोखरों में मिल सकता है, ठीक है। अधिकतर जो सदस्य यहां पर रखे गए हैं वो सारे के सारे पैरासिटिक होते हैं, परजीवी होते हैं, किसी दूसरे ऑर्गेनिज्म के अंदर रह करके अपने जीवन को व्यतीत करते हैं, ठीक है। याद हो गया? चलो भाई दूसरा पॉइंट देखिए लिखा हुआ है कुछ सदस्य ह्यूमन के अंदर, अब कुछ ऐसे भी पैरासाइट्स हैं Phylum Platyhelminthes के अंदर पाए जाने वाले जिन्हों जिन्होंने हमारे बॉडी के अंदर अपनी जगह बना ली है। तो कुछ सदस्य ह्यूमन के अंदर एंडोपैरासाइट बोले तो अंतः परजीवी, इसको हिंदी में कहते हैं बेटा अंतः परजीवी, ठीक है, अंतः परजीवी के रूप में, अंतः परजीवी के रूप में भी पाए जाते हैं, अंतः परजीवी के रूप में भी पाए जाते हैं। तो याद रखोगे हमारे अंदर भी मिलता है भाई, हमारे अंदर कौन सा मिलता है, तो मोस्ट कॉमन एक एंडोपैरासाइट है, इसको हम लोग टीनिया सोलियम कहते हैं। सर ये टीनिया सोलियम ह्यूमन बींग्स में है? हाँ भैया ह्यूमन बीइंग के इंटेस्टाइन में पाया जाता है, मोस्ट कॉमन, इसी को पढ़ना भी है हमको, ठीक है। आगे नेक्स्ट यूनिट में या कुछ यूनिट्स में अगर ये होगा तो डेफिनेटली इसको पढ़ाऊंगा मैं, राइट। नेक्स्ट पॉइंट देखिए लिखा हुआ है यह पैरासाइट होस्ट, ये जितने भी पैरासाइट होते हैं जो परजीवी वाले, मैं बात कर रहा हूं पैरासिटिक की बात कर रहा हूं, ये जो पैरासाइट होते हैं ये होस्ट की बॉडी से, मतलब जो होस्ट मतलब कौन, पोषक, यानी कि हमारे अंदर पाया जा रहा है तो हम होस्ट हो गए इसके, हम क्या हो गए होस्ट, और ये हमारे लिए भूत की तरह आता है तो ये घोस्ट होता है, तो इसे हम क्या बोलेंगे घोस्ट, और हमारे अंदर है तो हम हो गए इसके होस्ट। तो होस्ट की बॉडी से यानी हमारी बॉडी से हुक और सकर्स के द्वारा अटैच रहता है। हुक और सकर्स के द्वारा क्या रहता है बेटा, अटैच रहता है। हुक से अटैच हो जाएगा इंटेस्टाइन में और सकर्स के, सकर से क्या करेगा, ये जितना भी हम भोजन खाएँगे, जो भी फूड मटेरियल खाएँगे, उसका जो लास्ट प्रोडक्ट बनेगा उसको ये सक कर लेगा, ठीक है। और इनकी बॉडी मेनली डॉर्सो वेंट्रल फ्लैटेड होती है। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है बेटा, याद रखिएगा। जितने भी इन्हें चपटे कृमि क्यों कह रहे हैं, क्योंकि डॉर्सल लेवल पर और वेंट्रल सरफेस पर, डॉर्सल सरफेस पर वेंट्रल सरफेस पर ये फ्लैट होते हैं, चपटे होते हैं। जब ये फ्लैट होंगे तो इनके अंदर किसी भी टाइप की कोई भी कैविटी देखने को नहीं मिलती है। ये बात भी आप याद रखिएगा, अभी आगे बताऊँगा, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट देखिए लिखा हुआ है, इनमें एलिमेंट्री कैनाल, बहुत इंपॉर्टेंट, इनमें एलिमेंट्री कैनाल इनकम्प्लीट फॉर्म में पाई जाती है। इनकम्प्लीट बोले तो माउथ प्रेजेंट है लेकिन क्या नहीं पाया जाता है, माउथ प्रेजेंट है लेकिन एनस प्रेजेंट नहीं होता है। एवं क्लास सिस्टोडा के सदस्यों में एलिमेंट्री कैनाल कंप्लीटली एब्सेंट होती है। मतलब क्लास सिस्टोडा के सदस्यों में एलिमेंट्री कैनाल पाई नहीं जाती। क्यों नहीं पाई जाती? क्योंकि क्लास सिस्टोडा में वो सदस्य रखे गए हैं जो पैरासाइट के रूप में है, जैसे टीनिया सोलियम, ये हमारे बॉडी के अंदर होता है। अब एलिमेंट्री कैनाल की इसको रिक्वायरमेंट नहीं है, क्योंकि ये पका पकाया या पचा पचाया हम क्या डाइजेस्टेड फूड को ही अपने भोजन के रूप में यूज, यूज कर लेता है। तो हमने काम किया, हमने काम किया क्या, फूड को खाया, उसको डाइजेस्ट किया, चार पाँच घंटे लगे डाइजेस्ट करने में, जो मटेरियल्स बना हमारे लिए, हमारी बॉडी की यूजफुल के लिए, वो ये भाई साहब ले गए, ये भाई साहब सक कर लेते हैं, सारा का सारा चूस लेते हैं हमसे, है ना। तो इनको एलिमेंट्री कैनाल की रिक्वायरमेंट है ये नहीं, एलिमेंट्री कैनाल तो उसके अंदर हो भैया जो भोजन को मेहनत से खा रहा है, है ना। ये तो क्या कर रहे हैं, इनको भोजन जो लास्ट प्रोडक्ट बनना है डायरेक्ट उसी को ले ले रहे हैं, फूड तो ले रहे हैं लेकिन डायरेक्ट ऑब्टेन कर रहे हैं। तो जब डायरेक्ट ले लेगा तो उसको डाइजेस्ट करने की रिक्वायरमेंट जब होगी नहीं तो डाइजेस्टिव सिस्टम का क्या जरूरत है भाई। अगर मान लो आपको पढ़ने लिखने की जरूरत नहीं है तो फिर जब आप पढ़ने लिखने के लिए नहीं बने हैं तो आपको कॉपी पेन की क्या जरूरत है? वैसे यही है, है ना, वैसे ये है, इसको फूड डाइजेशन करने की रिक्वायरमेंट नहीं है क्योंकि हमारे बॉडी के अंदर है, ठीक है। तो याद रखिएगा बॉडी के अंदर कहाँ, एलिमेंट्री कैनाल में स्मॉल इंटेस्टाइन में प्रेजेंट होता है। अतः इस क्लास के सभी सदस्य होस्ट की बॉडी से सीधे न्यूट्रिशन प्राप्त करते हैं। देखिए लिखा हुआ है क्लास सिस्टोडा की अगर हम बात करें, वैसे तो क्लासिफिकेशन में आप देखेंगे Phylum Platyhelminthes को मेनली चार CLASSES में डिवाइड किया गया है, जिसमें एक क्लास सिस्टोडा आती है। क्लास सिस्टोडा के जितने भी सदस्य हैं सारे के सारे पैरासिटिक फॉर्म में पाए जाते हैं, ठीक है। और इन सदस्यों में ऑर्गन लेवल बॉडी ऑर्गेनाइजेशन पाया जाता है, very important, organ level body organisation, ठीक है। इससे पहले भी ऑर्गन लेवल बॉडी ऑर्गेनाइजेशन आपने देखा था। Organ level of body organisation कहां पाया जा रहा है? Phylum Platyhelminthes के सदस्यों में। मतलब यहाँ पर एक पूरा का पूरा ऑर्गन बन जाएगा, कुछ डिफरेंट टाइप के टिश्यूज आपस में मिलकर के पूरा का पूरा एक ऑर्गन बनाएँगे और वो ऑर्गन एक पर्टिकुलर, अ, फंक्शन को क्या करेगा, क्रिएट करेगा, एक पर्टिकुलर एक्टिविटी को कराएगा, ठीक है।
और इन सदस्यों में द्विपार्श्व सममिति बोले तो बाइलेटरल सिमेट्री पाई जाती है, द्विपार्श्व सममिति पाई जाती है। और ये सदस्य ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं। ट्रिप्लोब्लास्टिक कहने का मतलब क्या होता है, इनमें तीन जर्म लेयर पाई जाती हैं। इससे पहले तक आप लोगों ने क्या देखा, डिप्लोब्लास्टिक, तीनों फोरा तक सदस्यों में आपने देखा था डिप्लोब्लास्टिक जर्म लेयर होती है, मतलब दो ही एक्टोडर्म और एंडोडर्म लेयर होती है। लेकिन यहां पर आपको तीन जर्म लेयर देखने को मिल रही है। एक कौन सी होगी, अर्थात इनमें तीन जर्म लेयर पाई जाती है, जिसमें सबसे बाहर की ओर होगी एक्टोडर्म, है ना, सबसे अंदर की तरफ होगी एंडोडर्म, और इनके बीच में होगी मीजोडर्म। तो एक्टोडर्म, मीजोडर्म और एंडोडर्म, ये तीन जर्म लेयर प्रेजेंट होती है। आगे देखिए लिखा हुआ है ये सदस्य एसीलोमेट बोले तो अगुह्य होते हैं, मतलब इनके अंदर किसी भी प्रकार की कैविटी देखने को मिल ही नहीं रही है। जब डॉर्सोवेंट्रली फ्लैटेड है तो कैविटी कहां से आएगी, नहीं होगी। क्यों नहीं होती भैया, क्योंकि इनकी बॉडी डॉर्सल और वेंट्रल सरफेस पर फ्लैट होती है, चपटी होती है, है ना, डॉर्सल और वेंट्रल सरफेस पर फ्लैट होती है, जिसकी वजह से इनके बॉडी के अंदर किसी भी तरीके का कैविटी देखने को नहीं मिलता। नेक्स्ट पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, देखिए लिखा हुआ है कुछ ऐसे सदस्य होते हैं जिनमें, जैसे हम बात करते हैं क्लास टर्बिलेरिया की, तो कुछ सदस्यों में जैसे क्लास टर्बिलेरिया में एपिडर्मिस सिलिएटेड फॉर्म में पाई जाती है। एपिडर्मिस किस फॉर्म में पाई जा रही है बेटा, सिलिएटेड फॉर्म में पाई जा रही है। देखो आप लोग जब थर्ड सेमेस्टर में आओगे ना, तो थर्ड सेमेस्टर में इंटीग्यूमेंट के बारे में ही पढ़ना है पूरा, और स्पेशली मैं CLASSES अभी से ही अपलोड करे दे रहा हूँ, तो सेकंड सेमेस्टर की CLASSES आएंगी बीच में, तो थर्ड सेमेस्टर आप लोग जैसे फर्स्ट सेमेस्टर के बाद आप सेकंड सेमेस्टर में आपको तब पढ़ाऊंगा। अभी थर्ड सेमेस्टर चल रहा है अपने यहाँ पर, पहला और तीसरा चल रहा है बिहार में, तो तीसरे सेमेस्टर में ऑलरेडी मैं पढ़ा रहा हूँ, तो एपिडर्मिस के बारे में पढ़ा रहा हूँ, तो कॉर्डेट की जो एपिडर्मिस है स्पेशली उसको हम डिटेल में डिस्कस करेंगे वहां पर, ठीक है। तो अभी तो हम यहाँ पर कुछ ऐसी बातें बता रहे हैं जो लोअर नॉन कॉर्डेट की बात हो रही है। तो कुछ सदस्यों में जैसे क्लास टर्बिलेरिया की बात करें, इनमें एपिडर्मिस जो होती है वो सिलिएटेड फॉर्म में पाई जाती है, वह पैरासिटिक ऑर्गेनाइजेशन में एपिडर्मिस पर थिक क्यूटिकल पाई जाती है। पैरासिटिक ऑर्गेनाइजेशन में बोले तो पैरासिटिक ऑर्गेनिजम्स जो होते हैं, मतलब जो परजीवी जीव होते हैं, जो परजीवी प्लेटीहेलमिन्थीस हैं, उनके ऊपर एक, उनके एपिडर्मिस के ऊपर एक मोटी सी क्यूटिकल की वॉल भी पाई जाती है, लेयर भी पाई जाती है, ताकि यह पैरासिटिक होस्ट सेल, ताकि यह पैरासाइट होस्ट सेल के डाइजेस्टिव जूस से क्या रहे बेटा, प्रोटेक्ट हो सके। होस्ट सेल के, हमारी बॉडी के जो डाइजेस्टिव जूस है उनसे ये प्रोटेक्ट हो सके, इनको हम डाइजेस्ट नहीं कर सकते, ठीक है, जो कि एक प्रकार का पैरासिटिक एडेप्टेशन होता है। अब इसमें तो दिया नहीं गया पैरासिटिक एडेप्टेशन, अगर होता तो मैं पढ़ा था, नहीं है तो छोड़ो, ठीक है। तो पैरासिटिक एडेप्टेशन कहने का मतलब क्या होता है कि पैरासिटिक एडेप्टेशन मतलब अपने आप को किसी भी वातावरण के अनुसार ढालना। तो परजीवियों ने हमारे बॉडी के अंदर, अब पहले बाहर से ये ब्लड को शक किया करते थे, लेकिन अब बॉडी के अंदर से न्यूट्रिशन लेते हैं, तो जाहिर सी बात है बॉडी के अंदर जाने के लिए इनको उस तरीके का ढलना पड़ेगा, उस तरीके को अपने आप को बनाना पड़ेगा, तो उसी को हम लोग बोलते हैं पैरासिटिक एडेप्टेशन।
नेक्स्ट पॉइंट देखिए बच्चों, लिखा हुआ है इन सदस्यों में मसल सिस्टम डेवलप फॉर्म में पाई जाती है, ठीक है, और इनमें सर्कुलर, लॉन्गिट्यूडनल और ऑब्लिक मसल्स पाई जाती है। सर्कुलर, लॉन्गिट्यूडनल और ऑब्लिक मसल्स क्या होती है बेटा, प्रेजेंट होती हैं। इनमें ऑर्गन के बीच में मीजेनकाइम टिश्यू प्रेजेंट होता है। क्या होता है बेटा, मीजेनकाइम टिश्यू पाया जा रहा है ऑर्गन के बीच में, ठीक है। इनमें नर्वस सिस्टम लैडर लाइक होता है। नर्वस सिस्टम कैसा होता है, लैडर लाइक होता है, जो कि नर्व रिंग व लॉन्गिट्यूडनल नर्व कॉर्ड से मिलकर के बना होता है। ये किसका बना है, नर्व रिंग का बना है और लॉन्गिट्यूडनल नर्व कॉर्ड से मिलकर के बना है। और कैसा होता है, नर्वस सिस्टम लैडर लाइक होता है, याद रखना। इनमें स्केलेटन और सर्कुलेटरी सिस्टम नहीं पाया जाता है और इनमें रेस्पिरेशन बॉडी की जर्नल सरफेस से होता है। भाई इनके अंदर स्केलेटन और सर्कुलेटरी सिस्टम जैसी चीजें भी नहीं पाई जा रही हैं, एब्सेंट है। डाइजेस्टिव सिस्टम की तरह स्केलेटन सिस्टम और सर्कुलेटरी सिस्टम भी नहीं पाया जा रहा है। लेकिन रेस्पिरेशन की अगर आप बात करें तो उसकी तो रिक्वायरमेंट पड़ती है। अब उसको करने के लिए भाई इनके अंदर रेस्पिरेटरी ऑर्गन तो नहीं है, लेकिन ये जनरल बॉडी सरफेस से क्या करते हैं, डिफ्यूजन के प्रोसेस के द्वारा ऑक्सीजन को इनहेल कर लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर छोड़ देते हैं, ठीक है। यहां तक समझ में आया सभी को? अच्छा भैया नेक्स्ट पॉइंट देखिए लिखा हुआ है, इनमें एक्सक्रीशन बोले उत्सर्जन ज्वाला कोशिकाओं बहुत इंपॉर्टेंट है। जो एक्सक्रीशन होता है उसके लिए यहां पर एक विशेष प्रकार की कोशिकाएं पाई जाती हैं और उन कोशिकाओं को हम कहते हैं ज्वाला कोशिकाएं, जिसको इंग्लिश के अंदर कहते हैं फ्लेम सेल्स या सोलेनोसाइट सेल्स या प्रोटोनेफ्रीडिया, ठीक है। तो जो एक्सक्रीशन है वो या तो फ्लेम सेल से हो रहा है या इन्हीं को सोलेनोसाइट्स कहते हैं या इन्हीं को प्रोटोनेफ्रीडिया कहते हैं, इसके द्वारा होता है। कुछ सदस्यों की एपिडर्मिस में स्पेशल टाइप की सेक्रेटरी सेल्स या छड़ाकार कोशिकाएं, बोले तो स्रावी कोशिकाएं या छड़ाकार कोशिकाएं, बोले तो सेक्रेटरी सेल्स या रॉड लाइक सेल्स पाई जाती हैं, जिन्हें रेब्डिटाइट्स कहते हैं, जिन्हें रेब्डिटी कहते हैं, जिन्हें क्या कहते हैं बेटा, रेब्डिटी कहते हैं। देखिए एक पॉइंट लिखा हुआ क्लास टर्बिलेरिया व ट्रिमेटोडा, ये दो CLASSES हैं, टर्बिलेरिया और ट्रिमेटोडा की बात करें तो इनके सदस्यों में बॉडी सेगमेंटेशन नहीं पाया जाता है, मतलब बॉडी खंडयुक्त नहीं होता। लेकिन अगर हम क्लास सिस्टोडा की बात करें जो कि पैरासिटिक एडेप्टेशन इसी के अंदर पाया जा रहा है, इनमें प्रोग्लॉटिड्स यानी बॉडी सेगमेंटेशन पाया जाता है। तो बॉडी सेगमेंटेशन बोले तो इनकी जो बॉडी है इस तरीके से खंड में पाई जाएगी। आप गूगल बाबा से पूछिएगा कि टीनिया सोलियम कैसा दिखता है तो वो आपको उसका एक स्ट्रक्चर छोड़ो, उसका सारा का सारा सब कुछ निकाल के दे देगा। तो टीनिया सोलियम का कुछ बॉडी इस तरीके से रहता है, ठीक है, याद रखोगे टीनिया सोलियम का जो बॉडी रहता है कुछ इस तरीके से प्रेजेंट रहता है, मतलब खंड में होता है। तो ये सेगमेंट्स पाए जा रहे हैं, क्या पाए जा रहे हैं बेटा, सेगमेंट्स।
खंडों में पाया जाना, उनको हम लोग प्रोग्लॉटिड ग्लॉटिड्स के रूप में देखते हैं। जब टीनिया सोलियम पढ़ेंगे तब बताएंगे। अच्छा जी, ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, देखिए क्या लिखा है कि इनमें जो सेक्सेस होते हैं वो सेपरेट नहीं होते, मतलब यहां पर मेल और फीमेल सदस्य अलग अलग देखने को नहीं मिलते, अर्थात यह हर्माफ्रोडाइट होते हैं, उभय लिंगी होते हैं, हर्माफ्रोडाइट होते हैं, जिनमें मेल व फीमेल दोनों कैरेक्टर एक ही ऑर्गेनिज्म में पाए जाते हैं। ठीक है, मेल और फीमेल दोनों कैरेक्टर एक ही ऑर्गेनिज्म में पाए जाते हैं। नेक्स्ट, इनमें फर्टिलाइजेशन इंटरनल होता है और इनमें डेवलपमेंट डायरेक्ट यानी कि लार्वा एब्सेंट होगा या इनडायरेक्ट लार्वा प्रेजेंट होगा। ठीक है, तो देखो बेटा, अभी तक जितना भी आप लोग पढ़ के आए हो टीनोफोरा तक, वहां तक आपने पढ़ा कि जो फर्टिलाइजेशन होता है वो एक्सटर्नल होता है, बॉडी के बाहर हो रहा है। पढ़ा कि नहीं पढ़ा भाई? याद करो, फाइलम प्रोटोजोआ, पोरीफेरा, सिलेंट्रेटा, है ना, या पोरीफेरा से स्टार्ट करो, पोरीफेरा, सिलेंट्रेटा, है ना, आप लोगों ने पढ़ा, फिर टीनोफोरा। तो तीन फाइलम आप जो पीछे पढ़ के आए हो, ये चार फाइलम पीछे पढ़ के आए हो, क्या इनमें आपने देखा था कि जो सेक्सेस होते हैं वो सेम होते हैं या सेक्सेस पाए जाते हैं? कुछ नहीं। अगर है भी तो भी क्या है बेटा, मेल और फीमेल क्या करते हैं, अपने गैमीट्स को बना करके वाटर में रिलीज कर देते हैं। तो यानी कि जो फर्टिलाइजेशन हो रहा है वो बॉडी के बाहर हो रहा है। बॉडी के बाहर फर्टिलाइजेशन होगा तो उसको क्या बोलेंगे, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन कहेंगे। एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होगा तो हमेशा क्या होता है, एक इंटरमीडिएट स्टेज बनती है जिसको लार्वा कहते हैं, तो लार्वा बनेगा। लेकिन यहां पर आप देख रहे हैं कि फर्टिलाइजेशन कैसा हो रहा है, इंटरनल, बहुत इंपॉर्टेंट है, फर्टिलाइजेशन हो रहा है इंटरनल, लेकिन फिर भी बहुत सारे यहां पर लार्वा क्या होते हैं, बनते हैं। एक्चुअल में बहुत सारी स्टेजेस होती हैं, वो स्टेजेस लार्वा के फॉर्म में ही होती हैं, तो इसलिए उनको लार्वल स्टेज कहते हैं। अब डिफरेंट टाइप के ऑर्गेनिज्म यहां पर हैं। अब किसी किसी में तो डायरेक्ट क्या होता है कि जो जाइगोट होता है वो जाइगोट एम्ब्रियो बनाएगा और एम्ब्रियो बना करके वो डायरेक्ट क्या करता है, एडल्ट में चेंज हो जाता है ना, है ना। लेकिन किसी किसी में क्या होता है, जाइगोट एम्ब्रियो बनाएगा, एम्ब्रियो क्या करेगा, एक इंटरमीडिएट लाइफ साइकिल स्टार्ट करेगा जिसको लार्वल स्टेज कहते हैं, और ये लार्वा फिर मेटामॉर्फोसिस की क्रिया करके क्या करता है बेटा, एडल्ट में चेंज होता है। तो यहाँ पर एक इंटरमीडिएट स्टेज आ गई है एम्ब्रियो और एडल्ट के बीच में, ठीक है। तो जब लार्वा प्रेजेंट होगा तो लार्वा कौन कौन से हो सकते हैं उनके बारे में हमको डिस्कस करना है। अब लार्वा कौन कौन से हैं सर बता दीजिए। चलो यहां पर देखो, पहला लार्वा, पहला लार्वा जो है उसको हम लोग बोलते हैं सिस्टी सर्कस लार्वा। सभी को भी हम लोग डायग्रामेटिक ढंग से भी देखेंगे, सिस्टी सर्कस लार्वा, ठीक है। दूसरा है आंकोस्फेयर लार्वा, तीसरा है हेक्साकेंथ लार्वा, चौथा है मिरासिडियम लार्वा, पांचवा है स्पोरोसिस्ट लार्वा, छठवां है रेडिया लार्वा, सातवां है सर्केरिया लार्वा और आठवां है बेटा मेटा सर्केरिया लार्वा। तो ये कुछ आठ प्रकार के हमारे पास में या Phylum Platyhelminthes के सदस्यों के अंदर ये कुछ आठ प्रकार के क्या बनती हैं बेटा, लार्वल फॉर्म्स बनती हैं।
लार्वल फॉर्म्स बनती हैं। और ये लार्वल फॉर्म्स, अब देखो लार्वा का बनना एक देखा जाए तो डोमिनेंट कैरेक्टर है। लार्वा का बनना एक डोमिनेंट कैरेक्टर होता है। लार्वा बनेगा तो डोमिनेंट कैरेक्टर माना जाएगा। क्यों, क्यों बन, क्यों डोमिनेंट है? क्योंकि ये स्प्रेड हो सकता है। जैसे प्लांट्स के अंदर सीड का बनना एक डोमिनेंट कैरेक्टर माना जा रहा है, क्योंकि सीड बनते हैं तो सीड डिस्पर्स हो सकते हैं। डिस्पर्स हो सकते हैं मतलब एक स्थान पर, जैसे यहाँ पर शाहजहांपुर में मेरे, मेरे, मेरे एरिया में कोई मैंगो का ट्री लगा है, वहां पर किसी हाथी ने आकर के मैंगो खाया, वो हाथी यहाँ से चल गया दस पंद्रह बीस किलोमीटर दूर और उसने जाकर के वहां पर अपने स्टूल को एक्सक्रीट किया, उस स्टूल के साथ में बीज भी निकल जाएगा और वो बीज वहां पर जर्मिनेट कर जाएगा। तो यहाँ जो प्लांट था अब बीस किलोमीटर दूर भी वही वाला आम का प्लांट मिल रहा है। तो सीड का या लार्वल स्टेज का या डिफरेंट टाइप की जो एडेप्टेशन है उनका पाया जाना एक डोमिनेंट कैरेक्टर ही माना जाता है। ठीक है, तो चलो भैया हम देख लेते हैं सबसे पहले सिस्टी सर्कस लार्वा। तो सिस्टी सर्कस लार्वा कुछ आप लोगों को इस तरीके से दिखाई पड़ता है भैया, देख लो ये हमारा सिस्टी सर्कस लार्वा है। और इसमें आपको याद रखना है, ये टीनिया सोलियम का लार्वा होता है। इसमें आपको याद रखना है कि जो टीनिया सोलियम का इन्फेक्शन है जिसको टीनियासिस कहते हैं, और ये टीनियासिस को डिजीज है, ये ह्यूमन के अंदर इसी लार्वा के थ्रू होती है। और ये लार्वा कैसे पहुंचता है बॉडी के अंदर? तो जो समूह या कुछ लोग ऐसे होते हैं, या कुछ क्या बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो क्या करते हैं, पॉर्क मीट को खाते हैं। पॉर्क मीट कहने का मतलब क्या होता है, सुअर के मांस को खाते हैं। और पॉर्क मीट में वो जो फ्लैशी मीट खाते हैं, कच्चे मांस को खाते हैं या अधपका खाना खाते हैं, है ना, हाफ कुक्ड फूड लेते हैं, हाफ कुक्ड पॉर्क मीट को खाते हैं, उनके अंदर टीनिया सोलियम की शिकायत हो सकती है, डेफिनेटली हो सकती है, कोई बड़ी बात नहीं। ये बेटा ऑन्कोस्फीयर लार्वा है, कुछ इस तरीके से आपको दिखाई पड़ता है। ये हेक्साकेंथ लार्वा है, टीनिया सोलियम का ही हेक्साकेंथ लार्वा। ये बेटा मिरासिडियम लार्वा है, फेसियोला हेपेटिका में पाया जाता है, ठीक है, मिरासिडियम लार्वा। ये सारे लार्वा हम लोग आगे देखेंगे डिटेल में। मिरासिडियम लार्वा, ये वाला आप देखिए स्पोरोसिस्ट लार्वा है, जिससे ही रेडिया लार्वा डेवलप होते हैं। स्पोरोसिस्ट लार्वा से ही रेडिया लार्वा बनते हैं। तो ये स्पोरोसिस्ट लार्वा अलग है, रेडिया लार्वा अलग है, फिर सर्केरिया लार्वा अलग होता है और मेटा सर्केरिया लार्वा अलग होता है। तो इनके बारे में आप याद रखोगे, ये कुछ लार्वा हैं जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए और मैंने यहाँ पर डायग्रामेटिकली ढंग से भी आपको समझाने का प्रयास किया। अच्छा, कुछ सदस्य हैं यहाँ पर एग्जाम्पल के तौर पर हमें वो देख लेने हैं। जैसे यहाँ पर कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट सदस्य हैं, एग्जाम्पल्स में लिख दे रहा हूं, एग्जाम्पल बतौर आपको याद रखना है कि यहाँ पर ये जो पहला फ्लैट वॉर्म में कौन कौन से सदस्य हैं जिनको हमें डिस्कस नहीं करना है, जिसको डिस्कस करना वो टीनिया सोलियम होगा या फेसियोला हेपेटिका होगा, है ना। अगर होगा तो पढ़ाएंगे, नहीं होगा तो कोई बात नहीं, लेकिन फिर भी देख लो कौन कौन से सदस्य हैं। तो यहां पर इकाइनोकोकस ग्रेनुलोसस एक सदस्य है, ये बेटा इकाइनोकोकस ग्रेनुलोसस।
इकाइनोकोकस ग्रेनुलोसस कुछ इस तरीके से दिखाई पड़ता है। और इसके बारे में इसकी तारीफ की अगर हम बात करें इकाइनोकोकस ग्रेनुलोसस को, तो ये कॉमनली किस नाम से जाना जाता है? तो आप कहेंगे सर इसे डॉग टैप वॉर्म के नाम से जानते हैं। किस नाम से बेटा जानते हैं? डॉग टैप वॉर्म, बहुत इंपॉर्टेंट है, डॉग टैप वॉर्म मतलब ये डॉग के अंदर, हाँ बेटा ये डॉग के अंदर पैरासाइट पाया जाता है, मतलब उसकी इंटेस्टाइन में ये आपको देखने को मिलेगा। अच्छा, यहां पर दो स्टेजेस होती है, मतलब इसकी लाइफ साइकिल दो होस्ट पे कंप्लीट होती है। एक तो प्राइमरी होस्ट तो यहां पर इसका डॉग ही है, लेकिन इंटरमीडिएट होस्ट जो हो सकता है वो गॉट है ना, या कोई हो सकता है। तो एक डाइजेनेटिक एंडोपैरासाइट है, अपनी लाइफ साइकिल को दो होस्ट पर ही कंप्लीट करता है। तो इसका प्राइमरीली जो इंपॉर्टेंट है जिसके अंदर ये रहता है वो क्या है बेटा? डॉग है, जिसमें ये वाला आप देख रहे हैं मेल है और ये वाला, ओ सॉरी, मतलब ये दोनों ही मेल फीमेल है। इसका ये मतलब आप देख रहे हैं, सॉरी ये हर्माफ्रोडाइट हो रहे हैं, तो मेल और फीमेल, मेल प्लस फीमेल दोनों यहां पर स्ट्रक्चर देखने को मिलेंगे, ठीक है, मेल फीमेल दोनों मिलेंगे। तो देखो यहां पर ये बाहर की तरफ टेस्टिस देखने को मिल रहा है, दिखाई पड़ रहा है कि नहीं? ये देखो ये टेस्टिस है गोल गोल, और ये वाला जो स्ट्रक्चर है ये यूटेरस है जिसके अंदर बहुत सारे एग बनेंगे, और ये ओवरी है, है ना, टीनिया सोलियम में डिटेल में डिस्कस करना है, ठीक है। तो ये कुछ इस तरीके से यहां पर स्ट्रक्चर देखने को मिलता है। इसको हम लोग बोलते हैं इकाइनोकोकस ग्रेनुलोसस। इकाइनोकोकस ग्रेनुलोसस जो होता है बेटा ये डॉग टैप वॉर्म के नाम से जाना जाता है। अच्छा सर इसके नाम, इसके बारे में बता दीजिए, इसका नाम क्या है? तो इसका नाम है बेटा सिस्टोसोमा। इसको मेल और फीमेल, मेल एंड फीमेल दोनों अलग अलग, मतलब मेल और फीमेल दोनों ही इसके अंदर, मेल और फीमेल दोनों ही इसके अंदर आपको सदस्य देखने को मिलेंगे, मतलब सेक्स ऑर्गन देखने को मिलेंगे। तो यहां पर देखिए ये ओवरी प्रेजेंट है और ये वाला क्या है बेटा, मेल वाला पोर्शन है, है ना, ये मेल वाला पोर्शन है। तो ये इंटेस्टाइन है, यॉक ग्लैंड्स है, प्लस मतलब पूरा का पूरा इसको पढ़ना तो है ही नहीं, और ये एसिटाबुलम है। अच्छा इसके बारे में कुछ खास बात आपको बता दें तो ये जो होता है ना बेटा, ये मैं इसको इधर लिखे दे रहा हूं, है ना, सिस्टोसोमा के बारे में मैं यहां पर लिखे दे रहा हूं, आप लोग याद रखिएगा बच्चों। सिस्टोसोमा के बारे में यहां पर मैं लिखे दे रहा हूं, आप लोग याद रखिएगा कि कुछ खास बात है इसकी। क्या खास बात है सिस्टोसोमा की? तो इसे हम लोग बेटा ब्लड फ्लूक के नाम से जानते हैं, ब्लड फ्लूक। इसे हम लोग किस नाम से जानते हैं बेटा? ब्लड फ्लूक के नाम से जानते हैं, पहली बात। दूसरी बात याद रखिएगा, जो डिजीज यहां पर कॉज करता है, ये क्या कॉज करता है बेटा? डिजीज कॉज करता है। वो डिजीज कौन सी है? तो जो डिजीज कॉज करता है बेटा उसको हम लोग बोलते हैं snail, snail fever, snail fever, या इसको हम लोग बोलते हैं oriental intestinal, oriental intestinal Schistosomiasis, schistosomiasis, oriental intestinal schistosomiasis, ये इंटेस्टाइन में ही प्रेजेंट होता है। अब आप कहेंगे सर किसमें प्रेजेंट होता है, तो ह्यूमन बींग्स में। प्राइमरी इसका होस्ट कौन होगा? सिस्टोसोमा का प्राइमरी होस्ट, प्राइमरी होस्ट कौन है? ह्यूमन है। याद रखोगे प्राइमरी होस्ट बेटा ह्यूमन है। और इसका जो इंटरमीडिएट होस्ट है, intermediate host, intermediate host, intermediate host क्या कहते हैं? जो किसी दूसरे में पहुँचे, दूसरे ह्यूमन में पहुँचा सके। तो इंटरमीडिएट होस्ट इसका है बेटा स्नेल, ठीक है। इंटरमीडिएट होस्ट कौन है? स्नेल। तो जो सिस्टोसोमा है, इस सिस्टोसोमा को ब्लड फ्लूक के नाम से जाना जाता है। ये डिजीज कॉज करता है जिसको स्नेल फीवर या ओरिएंटल इंटेस्टाइनल सिस्टोसोमियासिस के नाम से जाना जाता है। इसका प्राइमरी होस्ट बेटा ह्यूमन है और इंटरमीडिएट होस्ट स्नेल है। जो लोग स्नेल को खाते हैं, लाइक चाइना वगैरह में आपको अधिकतर ये देखने को मिलेगा, जो लोग स्नेल को खाते हैं उनके अंदर इस तरीके का पैरासाइट या प्लेटीहेलमिन्थीस देखने को मिल सकता है। अच्छा जी, ये तो दो बातें हो गई हमारी। इसके बाद में ये दो और ऑर्गेनिज्म है जिनको आपको देखना है। एक तो यहां पर बेटा फैसियोला हिपेटिका, देख भैया बहुत इंपॉर्टेंट है ये, कौन? फेशियोला हिपेटिका, एक एडल्ट वॉर्म का ये वेंट्रल व्यू बन, बना हुआ है बेटा। ऊपर की तरफ आप देख रहे हो ये माउथ है और नीचे की तरफ एक्सक्रीटरी पोर लाइक एनस के रूप में यहां पर प्रेजेंट है। ओरल सकर्स पाया जा रहा है, एसिटाबुलम पाया जा रहा है, गोनोपोर प्रेजेंट है, हेड लोब्स यहाँ पर सब कुछ देखने को मिलेगा। फैसियोला हिपेटिका होगा तो आगे मैं पढ़ाऊंगा। इसमें कुछ खास बात है वो आपको याद रखना है। जैसे फेसियोला हिपेटिका को हम लोग किस नाम से जानते हैं, तो इसे बेटा हम लोग लीवर फ्लूक के नाम से जानते हैं, लीवर फ्लूक, ठीक है, liver fluke. That means Fasciola hepatica क्या करता है, लीवर में इंफेक्शन देता है। किसकी लीवर में इंफेक्शन देता है? तो ये सीप जो भेड़ होती है उनकी लीवर को ये सड़ा देता है, खराब कर देता है। नाम ही है फेशियोला हिपेटिका। हिपेटिका मीन्स क्या होता है? हिपेटिक लॉब्यूल। और हिपेटिक लॉब्यूल किसकी सेल होती है सर? लीवर की सेल होती है। हाँ भाई, लीवर की सेल होती है। तो ये लीवर की सेल को क्या करता है? सड़ा देता है। किसकी सेल को सड़ाएगा? तो यहां पर जो प्राइमरी होस्ट होगा इसका, जो मतलब इसका आप याद रखिएगा, इसकी जो लाइफ साइकिल होती है वो डाइजेनेटिक होती है, डाइजेनेटिक लाइफ साइकिल, जिसमें प्राइमरी होस्ट की अगर हम बात करें, जिसमें प्राइमरी होस्ट की बात करें तो वो है बेटा सीप, है ना, भेड़। प्राइमरी होस्ट कौन है बेटा? सीप, या यहां पर कैटल भी हो सकते हैं, सीप या कैटल, सीप या कैटल, ठीक है। और हम सेकेंडरी होस्ट की बात करें, द्वितीयक पोषक जो इसका है, जहां पर ये अपनी लाइफ साइकिल को बढ़ाता है या कंप्लीट करता है, उसको हम लोग बोलते हैं स्नेल, ठीक है, स्नेल। अरे सर स्नेल बड़ा आ रहा है, हाँ भाई स्नेल होता है इसका सेकेंडरी होस्ट कौन है बेटा? स्नेल है। फेशियोला हेपेटिका का प्राइमरी होस्ट हो गया सीप और सेकेंडरी होस्ट हो गया स्नेल। ये जो महाशय आपको देखने को मिल रहा है ना, ये वाला, यही है सबसे खतरनाक। इसकी दो स्पीसीज होती हैं, एक टीनिया सोलियम होती है, एक टीनिया सेजिनेटा होती है। टीनिया सेजिनेटा स्पेशली जो लोग कैटल्स खाते हैं, काउ बफेलोज वगैरह को खाते हैं, उनसे हो जाता है, या गॉट वगैरह को खाते हैं उनसे हो जाता है टीनिया सेजिनेटा। और टीनिया सोलियम जो स्पीसीज है ये मेनली और मेनली पॉर्क मीट खाने से होती है। पॉर्क मीट कहने का मतलब ही हो गया सुअर का मांस खाना, ठीक है। जो लोग सुअर के मांस को खाते हैं और हाफ कुक्ड पॉर्क मीट, मैं बोल रहा हूं हाफ कुक्ड पॉर्क मीट, जो हाफ कुक्ड पॉर्क मीट को ऑब्टेन करते हैं उनके अंदर टीनिया सोलियम हो जाता है। अब ये भी डाइजेनेटिक पैरासाइट होता है, ठीक है। इसे हम लोग पॉर्क टैप वॉर्म के नाम से भी जानते हैं, पॉर्क टैप वॉर्म याद रखोगे, इसे पॉर्क टैप वॉर्म के नाम से जाना जाता है। दूसरी बात बेटा, इसका जो प्राइमरी होस्ट होता है, प्राइमरी होस्ट की हम बात करें तो वो ह्यूमन होता है, है ना। प्राइमरी होस्ट कौन है बेटा? ह्यूमन है। और जो सेकेंडरी होस्ट है वो कौन है भैया? पिग है। अब पिग भी तभी आप लिखोगे जब हम बात कर रहे होंगे सोलियम की। जब आप बात करेंगे टीनिया सोलियम की तब आप पिग को लिखोगे, इसका सेकेंडरी होस्ट। लेकिन अगर टीनिया सेजिनेटा आ जाए एग्जाम में तब आप लिखोगे कैटल्स या काउ या बफेलो, कुछ भी आप लिख सकते हो, ठीक है। तो I hope मेरे प्यारे बच्चों आप लोगों को यहां तक इस क्लास का आनंद मिला होगा। और आज के इस क्लास में हमने Phylum Platyhelminthes को बिल्कुल और बिल्कुल समाप्त कर लिया है। इसके बाद में जो नेक्स्ट लेक्चर हमारा होने वाला है वो इसके बाद वाला राउंड वॉर्म के बारे में देखेंगे। यहाँ पर सारे के सारे फ्लैट वॉर्म हमने देखे, फ्लैट वॉर्म के कुछ एग्जाम्पल्स भी हमने ले लिए, इसके अंदर जो आपके लार्वा बनते हैं वो भी हमने पढ़ लिया। अब नेक्स्ट लेक्चर में हम बात करेंगे एस्केलमेंथीज के बारे में या निमेटोहेलमेंथीज के बारे में या निमेटोड्स के बारे में, ठीक है। तो निमेटोहेलमेंथीज, एस्केलमेंथीज, निमेटोड्स ये एक ही नाम है, ये बाद में चेंज किए गए हैं, या आप कहें राउंड वॉर्म, ठीक है। और यहाँ पर भी आपको जो राउंड वॉर्म है वो पैरासाइट के फॉर्म में देखने को मिल सकते हैं। बहुत सारे ऐसे राउंड वॉर्म हैं जो एस्केलमेंथीज में बहुत सारे ऐसे ऑर्गेनिज्म है जो डिफरेंट टाइप की डिजीज कॉज करते हैं ह्यूमन बींग्स में, डिफरेंट टाइप की, ठीक है। जैसे वुचरेरिया बैनक्रॉफ्टाई की बात करें तो ये एक निमेटोड है बेटा। ये निमेटोड क्या करता है, जो एलिफेंटियासिस नामक डिजीज होती है, एलिफेंटियासिस क्या होता है आपने देखा होगा, हाथी पांव रोग, जिनका पैर एकदम हाथी जैसा हो जाता है, बहुत मोटा मोटा हो जाता है, वो एक निमेटोड के कारण ही होता है। इसका नाम है वुचरेरिया बैनक्रॉफ्टाई। और ये वुचरेरिया बैनक्रॉफ्टाई ट्रांसमिट होता है एक फीमेल मॉस्किटो से।
जब पढ़ाएंगे तब बताएंगे, ठीक है, अभी तो सिर्फ नॉलेज ले लो। और आपने एक सुना होगा एस्कैरिस, इसमें मेल और फीमेल सदस्य दोनों अलग अलग होते हैं। एस्कैरिस मेल अलग होता है और एस्कैरिस फीमेल अलग होती है, ठीक है। और इससे एक डिजीज हो जाती है एस्कैरियासिस, टीनिया सोलियम की तरह ही ये हमारे इंटेस्टाइन में रहता है, फूड खाता है और अपनी जनरेशन को धड़ाधड़ बढ़ाता है। और होता क्या है बच्चों, अंत में जो इंटेस्टाइन है वो ब्लाइंड हो जाती है, बंद हो जाती है, इसका इतना प्रकोप हो जाता है, इन्फेक्शन हो जाता है। और कभी-कभी क्रिटिकल कंडीशन में, सीरियस कंडीशन में क्या होता है, ऑपरेशन करना पड़ता है, इंटेस्टाइन को फाड़ करके इन सबको निकालना पड़ता है। देखिएगा गूगल बाबा के ऊपर सोचिए, पूछिएगा, बताएगा, ठीक है। बहुत सारे, बहुत सारे ऐसे निमेटोड्स हैं जो हम लोग नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। तो I hope यहाँ तक सभी को समझ में आया होगा, समझ में आया है तो बस इतना ही चाहते हैं कि आप लोग क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने साथियों के साथ में, जैसे आप तो इसका लाभ ले ही रहे, उनको भी लाभ मिल सके। लाइक कर लीजिए वीडियो को, जितना ज़्यादा लाइक करेंगे उतना ज़्यादा हमको सपोर्ट मिलेगा। और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए। आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।